हेलो दोस्तों, मैं रंजीत हूं और इस वीडियो में मैं आपको Qualcomm Snapdragon 820 और 821 प्रोसेसर के बारे में बताऊंगा क्या डिफरेंसेस है, क्योंकि रिसेंटली ये OnePlus 3T जो है आ, वो Qualcomm Snapdragon 821 यूज़ करेगा। वैसे तो जो पुराना वर्जन था OnePlus 3 का वो Snapdragon 820 यूज़ कर रहा था। सो, काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे मुझे, मेजर डिफरेंस क्या है ये snapdragon 820 या 821 में। पहले मैं आपको ये Qualcomm Snapdragon के बारे में बताऊंगा। जो इनके 8 सीरीज के ये प्रोसेसर्स है, ये इनके फ्लैगशिप प्रोसेसर है। ये स्टार्ट हुए थे Qualcomm जो फर्स्ट था snapdragon 800 रिलीज किया था काफ़ी साल पहले, उसके बाद 801 आया था, उसके बाद snapdragon 805 रिलीज किया था। अगेन ये पूरे फ्लैगशिप प्रोसेसर्स थे। और लास्ट ईयर Qualcomm Snapdragon ने, Qualcomm कंपनी जो Snapdragon उनका ब्रांड है, Qualcomm ने snapdragon 810 और 808 लॉन्च किए थे, जो काफ़ी फ्लैगशिप्स पे यूज़ किए गए थे। लेकिन दोस्तों आपको पता है वो जो snapdragon 810 और 808 है काफ़ी हीट अप होते थे, तो ज़्यादा पॉपुलर नहीं थे। लेकिन ये साल 2016 में Qualcomm ने snapdragon 820 लॉन्च किया था, काफ़ी फ्लैगशिप फोन्स ने उसे यूज़ किया था, HTC 10, OnePlus 3 वगैरह वगैरह, और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था ये फ़ोन का। बट रिसेंटली दो महीने पहले Qualcomm ने snapdragon 821 भी रिलीज़ किया था। और जैसा आप जानते हैं गूगल पिक्सल जो गूगल का फ़ोन है ये snapdragon 821 प्रोसेसर यूज़ करता है। और अभी जो OnePlus 3 ने 3T जो नया वर्जन है OnePlus 3 का 3T, वो भी snapdragon 821 यूज़ करेगा। सो बेसिक डिफरेंस क्या है दोस्तों ये दोनों प्रोसेसर्स के बारे में? ज़्यादा डिफरेंस तो है नहीं लोगों, लेकिन थोड़े माइनर डिफरेंसेस हैं। जो ये Qualcomm Snapdragon 820 और 821 chipset है, ये क्वाड कोर प्रोसेसर्स हैं दोस्तों, और ये डिवाइडेड हैं दो दो में। जो दो पहले दो कोर हैं वो पावरफुल कोर हैं, ज़्यादा पावरफुल हैं, और जो दूसरे दो कोर हैं वो डे टू डे काम के लिए यूज़ होते हैं। सो, जो Qualcomm 820 में थे, जो दो पावरफुल कोर थे वो क्लॉक थे 2.15 गीगाहर्ट्ज़ पे। लेकिन ये जो नया प्रोसेसर है snapdragon 821, इसमें जो दो पावरफुल कोर्स हैं वो 2.35 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक रह सकते हैं। सो 200 मेगाहर्ट्ज़ ज़्यादा स्पीड रहेगी वो पावरफुल कोर्स की। अगेन ऑप्शनल है ये, आ, बाद में उसके बारे में बताऊंगा। और जो दूसरे लो पावर कोर्स हैं वो 1.6 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक किए गए हैं snapdragon 820 chipset पर। लेकिन जो snapdragon 821 है उसमें ये जो दो लो पावर कोर्स है ये 2.2 गीगाहर्ट्ज़ तक जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आ, मैंने कोई अभी तक स्मार्टफोन नहीं देखा है जिसमें ये लो पावर कोर्स हैं जो 2.2 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक किए गए हैं। वैसे तो ये गूगल पिक्सल XL है ये जो snapdragon 821 यूज़ करता है, इसमें जो लोअर पावर कोर्स हैं वो स्टिल टू 1.6 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक किए गए हैं। और जैसे आप देख सकते हैं ये spec sheet one plus three T की, इसमें भी जो लोअर पावर कोर्स हैं वो 1.6 गीगाहर्ट्ज़ तक ही क्लॉक किए गए हैं। लेकिन जब हम देखते हैं जो पावरफुल कोर्स है वन प्लस थ्री टी के, वो 2.35 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक किए गए हैं। और ये snapdragon 821 दो मॉडल्स में आता है, एक रेगुलर जो है ओवरक्लॉक्ड वर्जन जो है जो वन प्लस थ्री टी यूज़ करेंगे, और जो दूसरा है गूगल ने ऑप्ट किया है रेगुलर वर्जन जो उनके जो पावरफुल कोर्स हैं वो भी 2.15 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक किए हैं। लेकिन क्योंकि गूगल ने ये लोअर पावर कोर्स यूज़ किए हैं, क्वालकॉम कहते हैं कि ये लोअर पावर कोर्स हमें 5% ज़्यादा बैटरी लाइफ देंगे। सो बेसिक डिफरेंस वो है दोस्तों। और अगर हम जीपीयू के बारे में बात करेंगे, दोनों में एड्रीनो 530 जीपीयू मिलेगा, but again clock frequency change हो जाती है। जो नया 821 है उसमें क्लॉक फ्रीक्वेंसी है 653 और जो पुराना था उसमें है क्लॉक फ्रीक्वेंसी 624। सो 29 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड डिफरेंस है दोनों में। और क्वालकॉम कहते हैं कि जो नया snapdragon 821 Chipset है वो 10% फास्ट बूट करेगा आपके फ़ोन्स को, और ऐप जो लोड होते हैं उसकी भी स्पीड थोड़ी इंक्रीज हो जाएगी 7 से 10%। और एक और एक, एक मेजर जो चेंज है snapdragon 821 Chipset में, इसमें snapdragon VR SDK का सपोर्ट दिया गया है। इसका मतलब ये गूगल का जो डे ड्रीम प्रोजेक्ट है, वीआर प्रोजेक्ट, उसके साथ कंपैटिबल है। सो, दोस्तों वैसे तो कुछ ज़्यादा difference day to day performance में आपको नहीं मिलेगा, बट हाँ snapdragon 821 जो है गूगल डे ड्रीम के साथ कंपैटिबल है, उसलिए ये Google Pixel phone day dream compatible कहता कहला जाता है। और वैसे तो अगर आप वेट करेंगे, जो नेक्स्ट ईयर जो नया प्रोसेसर आएगा क्वालकॉम से, वो रहेगा जो है Qualcomm snapdragon 830, वो है नेक्स्ट जनरेशन प्रोसेसर। सो ज़्यादा आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं, ये एक छोटा सा इंक्रीमेंटल अपडेट है 820 से 821 के लिए। और ये snapdragon 830 प्रोसेसर जो नेक्स्ट ईयर आएगा वो काफ़ी फ्लैगशिप्स यूज़ करेंगे। और रूमर्स थे कि सैमसंग गैलेक्सी एट एस एट में भी सैमसंग ये snapdragon 830 Chipset यूज़ करेंगे जो नेक्स्ट ईयर आएगा। सो, दोस्तों ये वीडियो के लिए बस इतना ही। आ, आशा करता हूँ कि आप अभी ये जो माइनर डिफरेंस है 820 और 821 में, ये वीडियो आपको हेल्प करेगा उसके बारे में। और दोस्तों ये मेरा नया चैनल है जो हिंदी में है, सो इसे भी आप सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चाहते हैं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस हिंदी में बनाऊँ। सो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, शुक्रिया और फिर मिलेंगे।